हेलो फ्रेंड आपके अपने यूटूब चैनल अभैसिंग फियलेस वर्ल्ड में स्वागत है और आज हम लोग जानने वाले हैं निबोस एचसडवलू के बारे में कि निबोस एचसडवलू क्या है तो निबोस एचसडवलू एक three-day का कोर्स है और काफी famous है काफी लोग निबोस एचसडवलू को like करते हैं और initially आज इसी करने से पहले बहुत सारे लड़के एचसडवलू करते हैं यह जो है इसके लिए क्या गया है और निबोस एचसडवलू कोर्स इज फॉर एन इंडिवि through an internationally accredited qualification जो भी health and safety में पहला कदम डालना चाहते हैं, उनको HSW कर सकते हैं, उनको advanced knowledge मिलेगा health and safety में और एक ये internationally accredited qualification है, जो कि आपको हर जगा इस पर चाहें तो जो भी कर सकते हैं. निबोस HSW certificate is first step and key foundation for higher professional qualification in the field of OHS. ये first step है, जैसे कि मैं बता दूँ, HSW इसके बाद लोग IGC करते हैं और उसके बाद IDIP करते हैं, तो इस तरह से जो है, ये निबोस के कुछ qualification है, तो ये आपको level 2, level 3, और ये level 4, तो इस तरह से जो है, आप देख रहे हैं कि अलग-अलग levels है, तो अगर आप health and safety में चाहते हैं कि आपका knowledge बढ़ें, तो then you can join HSW, आप इस course को join करें, और मैं इसके हर एक elements पर lecture बनाऊंगा, I hope जो है, आप इसको अच्छे समझ पाएंगे, अगर आप इस पूरे lectures को अगर आप देखते हैं, तो आपको health and safety, जो की निबोस द्वारा, जो syllabus बनाए गया है, काफी famous course है, आपको पूरा-पूरा knowledge मिलेगा, उसके पाद इसके benefits क्या है, तो निबोस HSW is perfect foundation to health and safety course for beginner, निबोस HSW serve as a strong fundamental for any professional to learn निबोस IGC, ये एक आपको strong foundation देता है HSW, और जिससे की आप निबोस IGC की तरफ आप जा सकते हैं, तो ये काफी, first step कहिए कि अगर आप health and safety में एक निबोस के द्वारा certificate लेना चाहते हैं, तो first step है, इसको आप अगर अच्छे से complete करते हैं, तो IGC या IDB की तरफ आप बढ़ सकते हैं, निबोस HSW qualified professional help the organization to implement HSMS, यानि की health safety management system को implement करने में काफी help करते हैं, जो की जो निबोस HSW qualified होते हैं, उसके बाद जो है, इसका benefit यह है, third, कि निबोस HSW qualified professional make a difference in bringing in positive safety culture and protecting the organization reputation, यानि की ये अगर कोई qualified professionals इनके होंगे, वो आपको positive safety culture को develop करेंगे, यानि की वहाँ पे अच्छे safety culture बनाएंगे, और साथ में protecting the organization reputation, reputation भी इससे बचेगा, तो आपने देखा, कि अगर कोई employee या अगर कोई engineer इस qualification को रखता है, तो काफी help मिलता है organization को, HSMS को implement करने में, और वहाँ का safety culture improve होता है, otherwise आप अगर इस course को करते हैं, तो आप next level की तरह भी बढ़ सकते हैं, निबोस IJC की तरफ, जिसमें आपको काफी help मिलेगा, course content, आइए देख लेते हैं, इसमें हमको पढ़ना क्या है, तो जैसे कि आप देख रहे हैं, कि इसमें दो paper है, एक first HSW paper 1 और HSW paper 2, तो दो papers है, तो first paper जो की theoretical है, जिसमें आपको multi choice question पूछे जाएंगे, उसमें आपको ये total 9 elements complete करने है, foundation of health and safety जैसे कि आपने देखा, 1, 2, 3, 4, 5, और 6, 7, 8, 9, and 10, तो 10 elements आपको complete करने पड़ेंगे, second paper होगा HSW, risk assessment, activity और इसमें workplace risk assessment आपको बना के देने होगे, ये practical paper है, जिसमें आपको assignment जमा करना है, इसके duration जो है, three days का है, और ये three days को class जो है, आपको classroom में दिया जाएगा, और आप इस lecture को भी देखके, आप classroom training के तरह अटेंड कर सकते हैं इसको, और आपको पूरी जनकारी हो जाएगी, आप directly जाके एक जाम भी चाहें तो दे सकते हैं, तो training इसकी methodology classroom में होता है, और आप इसी पूरे lecture को देखेंगे, तो ये classroom training भी complete हो जाएगा, और assessment जो है one hour, आपको lecture मिलेगा, और आप ये दो exam देखेंगे, यानि कि एक तो आपको multi choice question है, और secondary project देखेंगे आप इस certificate को ले सकते हैं, तो, आपको